देखिए, ये जो सारा मामला, इसमें इस मामले से मैं ये मानता हूँ कि पुलिस को भी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि डॉक्टर किरोड़ीलाल जी बहुत सीनियर हैं, उम्र में भी और लीडरशिप में भी। राजस्थान के जो भी आंदोलनकारी मैं उनका बहुत सम्मान करता हूँ। बीजेपी तो सियासत कर रही है, लेकिन जहाँ तक डॉक्टर साहब का सवाल है, डॉक्टर साहब ने दिल से ये मुद्दा उठाया और मुद्दा लगभग तय भी हो गया था, सब कुछ बात भी हो गई थी, उसके बावजूद कई बार ऐसे गतिरोध आ जाते हैं पॉलिटिक्स में, परिस्थितियाँ ऐसी बन जाती है कि वो शॉर्ट आउट नहीं हो पाई प्रॉब्लम। लेकिन ये तय मानकर चलिए, सरकार ना तो शहीद परिवारों से के मामले में पीछे रहना चाहती है, शहीद परिवारों को लेकर यदि कुछ और भी हमें करना पड़े तो उसके लिए भी हमारी जान हाजिर है। शहीद परिवारों का हम बहुत सम्मान करते हैं। जहाँ तक एक शहीद परिवार की पत्नी की विधवा विडो है वो हेमराज मीणा वाली, तो उनके दो मूर्ति लग चुकी है, तीसरी चाहती है लगा देंगे, कौन मना कर रहा है? मैं खुद यस कर चुका हूँ और इस मामले में ना चीफ मिनिस्टर, हालांकि अब मामला चीफ मिनिस्टर अशोक Gehlot जी देख रहे हैं, मेरा रोल नहीं है अब इसमें, लेकिन फिर भी इस मामले में मैं कैबिनेट में सीएम साहब से बात करके और हम सिर्फ बात करके और लगा देंगे, क्या फ़र्क पड़ रहा है इसमें। अब देवर की नौकरी का सवाल है, इसमें रूल्स रेगुलेशन अपनी जगह है, उस पर भी रास्ता निकल गया था और वहाँ पर उसके बाद कहीं गतिरोध जो आया, वो पहले जो डिमांड्स थी उसके बाद एक लास्ट में डिमांड आ गई पुलिस वाली, तो उसके बाद ये गतिरोध हुआ और एक कॉलेज का नाम करना वो भी कर देंगे। तो ये कहाँ गतिरोध आया है मुझे, क्योंकि फिर बाद में मेरी सीएम साहब से इस मामले में बात नहीं हुई, मैं गया तब तक मेरी राका साहब से बात हो रही थी और वो बात कर रहे होंगे सीएम साहब से, एग्री थे, फिर पुलिस के अधिकारी भी मेरे से आके मिले थे। और आप जानते हैं मैं ऐसे मामलों में जहाँ भी स्टैंड होता है, डॉक्टर किरोड़ीलाल जी को मैं स्कूल में पढ़ता था तब से जानता हूँ, मेरे उनके अच्छे रिश्ते हैं, मैं आज मिलूंगा भी उनसे। और डॉक्टर साहब का हम सब सम्मान करते हैं, क्योंकि डॉक्टर साहब जो इश्यूज उठाते हैं वो पब्लिक के उठाते हैं। और लेकिन बीजेपी राजनीति बंद करे, बीजेपी तो डॉक्टर किरोड़ीलाल जी के साथ ही नहीं है, वो तो कोर कमेटी के सदस्य नहीं है, इतने सीनियर मेंबर लीडर हैं। तो बीजेपी कहाँ, अब बीजेपी तो अब आई है जब ये मामला इतना तूल पकड़ गया। कई बार राजनीति में मामले तूल पकड़ जाते हैं, तो बीजेपी आज जो राजनीति कर रही है प्रदर्शन की, धरने की, अब तक कहाँ थी बीजेपी? क्यों नहीं आई बीजेपी अब तक? और जहां तक शहीद परिवारों की बात है, कोई भी बात होगी, यदि सरकार शहीद परिवारों के मामले में हमें कुछ भी करना पड़े और सरकार की तरफ से, क्योंकि ये मामले बहुत ऐसे कोई टकराव वाले मुद्दे नहीं हैं, ऐसे मामलों में यदि सरकार की तो मॉरल ड्यूटी होती है, सरकार सिर्फ चार कदम आगे बढ़ के नहीं लड़ती है, ये कोई बॉर्डर का इशू नहीं है, सरकार चार कदम पीछे भी हटा लेगी तो क्या हो जाएगा? भाई मेरी राय है, मैं ये राय सीएम को भी आज यदि मिलता हूं या मुझे उन्होंने बुलाया नहीं, लेकिन मैं खुद जाके मिल लूंगा, मेरे क्या फर्क पड़ रहा है। यदि ये मामला शॉर्ट आउट हो सकता है तो ये हमारी जिम्मेदारी है। और राजस्थान की धरती तो आप जानते हैं सबसे ज़्यादा सैनिक यहाँ से आते तो राजपूताना की धरती है, जो खुद के लिए नहीं किसी और को बचाने के लिए लड़ते और मरते हैं, वो राजपूताना की धरती है। तो हमारी जिम्मेदारी तो इस मामले में ना कोई पॉलिटिकल इश्यू है, ना बीजेपी कांग्रेस का इश्यू है, तो ये बीजेपी बना रही है। अब मुझे बताओ केंद्र सरकार क्या दे रही है? कुछ नहीं देती है, बातें बड़ी बड़ी करते हैं हमेशा। राजस्थान तो राजस्थान सरकार से तो बड़ी केंद्र सरकार है, हम तो सब कुछ दे देंगे।
कौन मना कर रहा है? केंद्र सरकार क्या दे रही है भाई साहब, आप ये भी तो बताओ। बीजेपी खुद के बारे में कभी नहीं बोलती, खुद क्या करने वाली है वो कभी नहीं बताती, सिर्फ कांग्रेस क्या कर रही है वो बताती है। तो कांग्रेस किसको समझा रहे हैं? कांग्रेस पार्टी ने तो इंदिरा जी का बलिदान आपको याद नहीं है? इंदिरा जी के चौबीस थ्री नॉट थ्री की गोलियां लगी और देश पर कुर्बान हो गई, लेकिन देश में आतंकवाद के खिलाफ लड़ी और जिसने पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए, जो हमेशा सैनिकों के साथ खड़ी रही इंदिरा जी। राजीव गांधी जी की हत्या हो गई, सरदार बेअंत सिंह की हो गई, महात्मा गांधी की हो गई। तो कांग्रेस का इतिहास तो इन सब चीज़ों में सेना के साथ खड़ा है। सेना की मजबूती के लिए तो कांग्रेस अपनी जान दे सकती है, सेना के परिवारों के लिए कांग्रेस का एक एक कार्यकर्ता जान दे सकता है। तो ये कम से कम बीजेपी हमें नहीं समझाए, लेकिन बीजेपी जो राजनीति कर, अब बीजेपी को तो क्या करना है, आज माहौल बिगाड़ना है, ये तय है। बीजेपी आज लाठीचार्ज करवाए, उनका प्लान कर लिया, आज लाठीचार्ज भी करवाएगी, कोशिश करेगी आंसू गैस चले, पुलिस वालों के ऊपर जाएगी, कपड़े खींचेगी, फाड़ने की कोशिश करेगी उनके। वो एक कांस्टेबल खड़ा है या कोई इंचार्ज खड़ा है, कोई डिप्टी एसपी खड़ा है, आप उसके तारे छीनोगे, आप झगड़ा करोगे, लाठीचार्ज करवाने कोई, तो आफ्टर ऑल तो इंसान है ना। मैं भी अपोजिशन में देश इस राजस्थान में डॉक्टर किरोड़ी लाल जी बड़े आंदोलनकारी, लेकिन राजस्थान जानता है सबसे ज़्यादा आंदोलन तो आज तक डॉक्टर साहब के मेरे आंदोलन के लिए मुझे पता नहीं, लेकिन आंदोलन तो pratapsinghkhachariyawas ने किया, मैंने खून पसीना बहुत गिराया है। लेकिन आप, मैं इसलिए डॉक्टर साहब का सम्मान करता हूं।